आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार परिवन निगम की कबार पड़े बस धड़ले से दोड़ रही है आपको बता दे कि सीमय योगी ने परिवन निगम के कंदे पर एक बड़ी जम्मदारी देते हुए कहा था कि सड़क पर चलने वाले उन तमाम सरकारी और प्राइवेट बस ट्रक कार मोटर साइकिल वह स्कूली बसों का फिट्नेस ट्रक करें लेकिन हालत वही के वही है नहीं हमारी बसे भी फिट्नेस को करने के लिए हम लोग अनिवार दिरुप से अधिकारियों को निर्देसित किया है कि परिवन निगम की भी बसे बीना फिट्नेस के सड़क पर नहीं चले परिवन दिवस पर उत्तर प्रदेश के सभी जीला कारागारों में वरिच्छा रोपड कारिकरम आयुजित किया जाएगा इस बात की जौनकारी उत्तर प्रदेश के कारागार और होमगार्ड राज्च बंद्री धर्मीर प्रजापती ने एक प्रेस वारता के माध्यम से दीश दरान उत्तर प्रदेश के अपर मुख्य सच्छिफ ग्रियर अवनीश अवस्ती और डीजी कारागार अनन्न कुमार इसके लिए और एक कैदी होता है कि अचाना कोई घटना गट गई और वो जेल में चला गया अंदर और फिर जाने के बाद पश्चाताप होता है कि मैं बाहर की दुनिया से चार दीवारी में बंद हूँ तब उसे एहसास होता है एहसास होता है पश्चाताप भी होता है तो हमारा भी दायत बनता है कि ऐसे लोगों को सुधरने का उनकी मनोदसा बदलने का अफसर दिया तो पेशी से लोट रही एक गाड़ी महला बंदी थी उसमें और बच्चे जाली से बाहर ज्हांक रहे थे उसमें बड़ा धया आई और देखा कि बच्चे जो बाहर खेलने कुदने का अवसर है और वो आज बाहर की दुनिया को एक जाली से जाक रहे हैं उसी से मन में तै किया कि हमने पहले निर्दिस किया और आज भी हमने वीडियो कामटर्सिंग के माद्यम से कहा है कि बच्चों की जेल के अंदर पढ़ाई लिखाई रहना सेना खान पीन सब सारी वश्ता अच्छे से हो और माओं के साथ केवल बच्चे सोने के लिए जाएंगे उनकी मनदोसा पर कोई प्रभाव अंदर कैदियों करना पड़े यह विवस्ता हम करने जा रहे हैं ब्रच्चर उपड़ के लिए मैंने एक लक्षे दिया है आज उसी विश्य पर कल परयान और देश्य तो दो द सब्सक्राइब बदला होगा साथी सार उनको चुटना नहीं जुनकी सजा हो चुकी है वो छोड़ विर जाएंगे ऐसा सब्सक्राइब क्या मानते क्या बहुत बढ़ा काम आधनी मुक्मंत्री योगी जी ने किया है कि पहले सजा भी पूरी करनी होती थी 60 साल भी पूरी कर करें अब आधनी योगी जी ने बदलाव करके 60 साल उम्र भार जो पूरी करनी होती थी खतम कर दिया है अब कोई भी कह दी अपनी सजा पूरी करेगा और अपने घर जा सकता है ऐसी विवस्ता सासनादे से लावग हो गया है नीचे पहुंच गया है और नीचे से पर दिखने गर जिससे के अलबाता बदलेगी रहेंसान बदलेगा यह जो धार ना होती है तो निकल कर आते हैं तो निकलंगे आता हैा है कि बदलास ने कर देंगे और उनका जो प्रेड़क्ट है वो आम जंता तक लाएंगे भी यह भी हम प्रयास कर रहे हैं बहुत कुछ बदलाब करने की योजना है और कैदियों की मनोदसा बदलने के लिए हमारा प्रयास है कि जो भी शंबब होगा हम करेंगे और कैदी हमारी इच्छा है कि कैद हुमगार्ड राजमंत्री प्रजापति का कहना है के मनोदसा बदलने के लिए काम कर रहे हैं साथ से तमाम ऐसे सासराइस आया है जो लगातार कैदियों को जो उनकी बंदी जो अब्दी है उसको बार भी वो बंद रहते हैं अर्थदन ना देने के पार कारान या फिर जो ज उसको छोड़ दिया जाए जो अर्थदेट के कार न जो वे उसमें लगवा लगा इस उचाटिस के ओड़ियों को जो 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 जाए कारगारों से जिसे उनकी जीवेकारजन है उसकी मनोदसा बदला जाए और आगे जाके जब जीए से बहान निकले तो अपनी जीवी का चले और साथी साथ आगे बढ़ने का प्रियास करें क्या प्रसंट दीपके सार गौर सियस्तो प्राइम टीवी लखना हुए जोती ने कहा कि कानपूर की घटा विपक्षियों की बॉकलाहट है वहीं 400 सीटों का दावा का सपना देखने वालों का जब सपना चक्ना चूर हो उन्होंने कहा कि विकास की 57 योजनाएं हैं जिसमें उत्रप्रदेश नंबर वन है साथी डॉक्टर दिनेश शर्मा ने कहा कि संप्रदाइक दंगा हो जौतिय दंगा हो चेत्री दंगा हो या फेरा कोई और दंगा हो अब यह सब पिछले जबाने की बात है समय किंद्री योजनाओं में यह पहली बार भारतवस्त में उत्रप्रदेश को यह स्थान मिल रहा है इसलिए अब संप्रदाइक दंगा हो जाती दंगा हो छित्रेता हो हुर्दंग हो अब राजी वर्चस इस्थापित करने कोशिश करता हो अब यह पिछले जमाने की बात हो गई अब उत्तरप्रदेश में कानून का राजी स्थापित है उत्कडाई से पाल करने कोशिश करने को कुछ लोग दिन में शपने देखते हैं उत्तरप्रदेश में अव्यवस्था करने का उनके सपने भी चूर-चूर होंगे और उनके द्वारा किये प्रत्नों का सरका कठोर कारवाई के रूपने जवाब भी देगी कि वाउखलाहट है कि चार सो सीते लेकर के आने वाले सपना देखने वाले जब सकना सपना चूर होता है तो फिर उठने के बाद वेक्ति उपद्रों करता है लोग सबहा का चुनाम आ रहा है उनकी बोखलाहट साप जाहिर हो प्रिसासन महां हहा महहमएं मरास्तमकरती जी के आखमन के कारण दुखाने बंद करवाणा था अ कि आधी सुनियोजत नहीं होता तो हन दो जो भी जोले कहां स आ श्याक है तो सुनियो जिट नहीं होता तो पथ्ली कहां से आ चैत दौनिया तरीके से फांच साल कुछ नहीं वो पाया पूरे प्रदेस में अब उखलाट में हैं कैसे प्रदेस का महल खराब किया जाए मुझे योगी जी पर पूर्ण विस्वास है कि योगी जी ऐसे लोगों को उनका जहां घर वहीं पहुंचाएंगे अलिगर्की कोटवाली सिविल लाइन छेतर में आम आगवी पार्टी के कारे करताओं ने कश्मीरी पंडितों पर हो रहे अत्याच्वार को लेकर जुला मुख्याले कलिक ट्रेट पे पहुचकर जोरदार प्रदर्शन किया साथी प्रदान मंद्री के नाम एसीम को ग्यापन सौपा गया और उन्होंने कश्मीरी पंडितों पर हो रहे अत्याच्वार को लेकर सुरक्षम होया कराई जाने की मांग भी की जो रहे जो जो आज बहुता है और आज भी केंड़ का आज अच्वार की शचार है उसके बाद जिस तरह से प्लायन सुझ हो गया है जो कश्मीरी पंडितों को सुरक्षा प्रदान की मांग की साथ ही डीम को ग्या पन सौप और पार्टी के वरिष्ट नेता राशिद सैफी ने जो अनकारी देते हुए बताया कि जबू कश्मीर में एक महीने में कई तार्गेट के लिंग के मामले सामने आये हैं सांसत मानिय संजय सिंग जी उनके निर्देश पर पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर आज हमने जो कश्मीर के अंदर जो कश्मीरी पंडितों की हत्यां की जा रही है उनके विरोध में आज हमने विरोध प्रदेशन किया है पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर और एक ग्यापन जो है वो यहां के मरादाबाद के जिला देकर एके माध्यम से राजिपाल को भेजा है जिसमें हमने ये मांग की है कि कश्मीरी पंडितों के नाम पर सिर्फ फिल्में बनाकर करोडो रुपे ना एठे जाएं जनता की भावनाओं कुछ से ना खेला जाए बलकि कश्मीरी जो पंडित हैं उनकी हत्याओं को वास्तविक तरीके से रोका जाए और उनको सुरक्षा दी जाए, उनको नियाए दिया जाए और उनके विस्थापन को रोक कर उनकी इस्थापन अलिगड के एक और सी था ना छेत में एक योटी ने यूटूबर पर छेड़ खानी कारूप लगाया है महिला का कहना है कि उसका विवाद एम्यू प्रोफिसर के साथ चल रहा था दरसल प्रोफिसर महिला को ब्लैक मेल किया करता था जिसके शिकायत महिला ने पहले से ही पुलिस को दी थी मदद के नापर शाहिद रजा ने महिला के घर पहुच कर महिला के साथ कई बार चेड़कानी भी की महिला ने जब इसका विरोध किया तो उसे जान से मारने की धमकी भी मिली यूट्यूबर शाहिद रजा से परिशान होकर महिला ने वरिस पुलिस अधिक्षक से शिकायद की है मेरें दर्ज हूंथी ग्यारा तारिफ में दोजार बाइस ग्यारा में एक एम्यों के राक्टर हैं और एक अधर परवेज और रिटैटर अइंजुव इन लोगोंने मेरे साथ सार रेप किया था और करते आ रही हैं अब तक अब तो है मेरे घर बहाने से मेरे खर आया था और उसने मेरी और डाक्टर की असली वीडियो अपने फॉन में ले लिए और मेरे घर आता है किस वकर मेरी वीडियो मेरे फॉन से ले लिए मेरे घर आता है कि या तो एक लाक्टर और उसने मेरे साथ में करो मिलंचरे पहाजों में अवायर्द खरनन करने वालों पर तहसिलदार ने शिकंजा कर सदिया है और SDM शिकारपूर के निर्देश पर खरनन माफ्याओ पर सक्त कारिवाई की है साथ ही कहना है कि बिनानुबती कर रहे खरनन माफ्याओ पर इसी तरह से सक्त कारिवाई होती रहेगी पहासु छेतर में कल रातर में सूचना पर नाप्लार स्रीजुसिल गुप्ता को बेजा गया था जहां पर तीन लगवर पकड़ में आये उनको चीज करते हुए कारिवाई एक एडिया में फंडार सरको डिपोर्ट प्रेसिट कर दिये हैं जहां पर भी सिगायत मिलती है वहां पर हमारी टीम जाती है रेस्कूव करने के बाद जहां पर भी टीम पकड़ती है उसके खिलाब कारिवाई होती है गाजबाद में पाच वर्षी है बच्ची के मंकी पोक्स बिवारी जो से लक्षड मिलने का मामला सामने आया है जोसे स्वाजबाद में एड़कम मच गया है बता दे कि बच्ची अपने परिजनों के साथ पट्टा से अपने लाज़ कराने के लिए गाजबाद के इनिजी इस्पिताल आई थी इस दोरार बच्ची में मंकी पॉक्स इसे लक्षड देखकर उसका इलाज करने वाले डॉक्टर निगाजबा स्वाजबाद को सूचना दी है जिसके बाद स्वाजबाद की सविलेंस टीम ने बच्ची के सैंपल लेकर न आई बी पू ने जो आज के ल लेने के लिए बच Bailey लेने के लिए भी इस आज लियो आया था कि इसके पूरे बदन पर हमने भी पार बच्री में पोखे तोंने बिदा कि पोरह बच्ची में नहीं कर पाए, लेकिन हाथ पैर चेहरे वाले हम देख पा रहे थे, और उसके साथ हिस्ट्री में यह मिला कि चार बच्चे परविवार में और भी है, जिनको इस तरह के लिजन है, लेकिन कोई हमें ट्रेवल हिस्ट्री नहीं मिल पाई है, पर फिर भी हमें लग रहा था कि य इंफेक्शन है जिसको इंपटीगो बोलते हैं हमने यहां CMO टीम को दिमेट किया उन्होंने अपना इंफेक्शन है के ग्राम सिंव रौणा में डीम की और से बहुत देशी है, पंछायत भ्वनागनवाडी के इंद्र और अंतियोस्टी स्थलका निरिक्षड किया गया भारत सरकार के निर्देशों के मुताबिक आठ कमरे के जगा पर कमरे का नर्माड करवाया गया है। निर्माड कराया है। उसमें काफी बंदर बाट और भूट खसोट की गई है। इस विशह में सिम्रोना के लिए डीपियारो और अन्य दो अधिशाशे बिहनताओं की एक टीम आज ही बना दे रहे हैं। जो इस इस्तल की जाश करेगी। इसी के साथ साथ जो पंचायत सचवा करेंगे। इसमें जो कमेटी जाश करेगी इसमें उसके बारे में रिपोर्ट आज दे देगी। और साशन से जिन लोगों के खिलाब में लंबर होना चाहिए। शाजापूर में नगर निगम ने एक बड़ी कारिवाई की है जो हावेद अतिक्रमड पर प्रशासन ने बुल्डोजर चला इस दौरान जो आनकारी देते हुए अपना नगर आयुक्त इसके सिंग ने बताए कि लगातार नोटिस जारी किये गये थे कि जमनी को खाली किया लेकिन जमीन खाली नहीं की गए जिसके बाद नगर निगम अपने तरीके से कारिवाई की है को कि संपत्ती है लगभग पाठाइ इसकार्स की जमाहां है यह पूर में अवंटन्सी तेज पाल सिंग्यों और कजान पाल सीय को तब्राइंट मसली उलट्मेंट ती इनोंने सर्टों का उलंगन किया था तो लगभग एक साल पहले इनका आवंटन्सीन दिश किया चुका ह साबकट में बंम मिलने की सूचना के पर इलाके में हड़का मुच गया कानपूर में भीश कड़ाई के बाद एक बार फेर बंम मिला है खेत में रखे बंपर बड़ा मजदूर का पैर बच गया सुचना पर पहुची 112 की टीम ने बंप को डिफ्यूस किया इलाके में महीने में आखरी सफता में चाइमर बंप का दो स्पोर्ट हुआ था वहीं नौ साल पहले ट्रांजूस्टर बंप का वस्पोर्ट हुआ था इलाके में बंप बनाने वालों के गिरों सक्री हैं घटना राडी गंज को तवाली के दुर्गा गंज बज़ार के पास की है फरुकबाद में तहसिल कर्मचारियों की बड़ी लापरवाही सामने आई है जो अभी शडगर्मी में भी फर्यादियों को पीने के लिए पानी और बैठने के लिए कुरसी नहीं मिली समधान दिवस के आयोजन पर तहसील कर्मचारियों ने फर्यादियों के लिए कोई विवस्ता नहीं की वही सीडियों को कोई विवस्ता नहीं दिखी और तहसील कर्मियों के लापरवाही पर परदा डालने का प्रयास किया राइबरेली में जरजर हो चुके काशी रामावास योजदा के फ्लाइट में रहने के लिए लोग मजबूर है और अर्बो की लागत से बने काशी रामावास योजदा महज 10 साल में जरजर हो गया और अफ्लायट के कई लोगों ने इसकी शिकायत भी की है लेकिन किसी भी प्रशास्निक अधिकारी ने कोई कारेवाई नहीं की अभी कट्पर मीडिया के दोर जो संग्यानित में आया है कि खोर में अवस्थित हमारी कांसी रामाव सिर्जनक की बुड़वत्ता अच्छी ना होने के वज़े से प्लास्टर की त्यादी गिर रहे हैं इस सिकायत को संग्यान में लेकर के ताथकाल इसके जांच कराए जाएगी जांच कराए जाने में जो दो सी लोग रहेंगी उनके बुड़ नेमांसार कारवाईगी शाजापूर के जलास्पताल में भरते एक महिला की बीती रात मौत हो गई थी जिसके बाद आकरोशित परीजनों ने जलास्पताल में जमकर हम गामक किया और स्टाफ के साथ मारपीड भीकी मौके पर पहुची पुलिस ने मामले को शांद कराए अधर करता करती या लेती है इसके बाद पुलिस किया गया था कि बोड़ी को उसको मर्शी परढ़ा देते हैं लोग देखिए नपरवाई हुए उसकी जाल के लिए अमने बात की दिनी परवाद इन वोड़ी कि वरे जब बढ़ीजा जारा मौशी में उस समय भी उनों उनक संबल में पुरानी रंजिश को लेकर घर पर चड़कर दबंगों ने लाठी डंडों से पिटाई की जिसमें दो मैलाएं गंभीर रूप से घायल हो गई घायलों को सीच सी जुनवाई अस्पिताल पहुचा आया गया रामपत ने आरोप लगाते हुए बताये कि रेखा पहलाएं करना होगा मौके पहुचे पुलिस ने गहायलों को स्पिताल पहुचा आया योधिया में एक हैरान करने वाला माम़ला सामने आया है जुहां किसान ने तहसील समधान दिवस सौहावल में सीडियो अनीता यादो की शिकायत की और शिकायत करते हुए जिनदा होने क सबूत दिया और कहा मैं जुन्दा हूँ दरसल जुन्दा किसान को खतावनी में मृत दिखाग दिया गया था हूँ सीडियो ने सियो शैलेंदर प्रताब गौतम एसडियम को जिम्मेदारों के खिलाफ कारवाई करने की बात गई नानपुरी में पुलिस ने हत्या और उनहत्तर भेडों के दो लुटेरे को गिरफतार कर लिया और पकड़े गया आरोपी के पास से दो तमंच्यों और एक चाकू बरामत किया है साथ ही आरोपियों ने अपना जुर्म भी कबूला है वे आरोपियों को पकड़ने वाली चीम को अधिक्षक दौरा दसफ़ार काई नाम दिया गया है कुर्णा थाने में 24 बटे 25 की रात में कृपाल नाम के एक ब्यक्ति की हत्या हुई थी लेकिन उनके साथ कोई रहता नहीं था इसलिए परिजनों को ये इस बात की जानकारी नहीं हो पाई इनके भाई मुंबई में रहते थे 29 सारी को आ करके इनको द्वारा थाने पे सुचना दे गई इस पर पुलिस मौके पे गई तो वहां पर भेणों के बीच से जो गंदगी उनकी गोबर पड़ा हुआ था उसके बीच से इसकी डेड़ बाड़ी जो सड़ी हलत में मिली इस समध में परजनों द्वारा वेकरम के खिलाप तरीर दिया गया वेकरम से जब पूस्ताच किया गया तो एक राजू नाम के अभिक्तित की परकास में आया दोनों से पूस्ताच में पता चाला कि इनके पास 69 भेणे थी क्रिपाल के पास रात में इन दोनों ने मिल करके चाकू को गला काड़ करके हत्या कर दी और उन बेहड़ों को ले जाकर के जस्वन अगर या कहीं और जाकर के उनके जरब बेचा गया इस समद में इनके पास दो लाग पचासी एजा रुपे और दो तमंचा और घटना में प्रियुक्त चाकू भी बरामत ने किया गया है पुलिस मुटभिण के दौरान ये गिरफतार हुए है दौरिया पुलिस ने एक बड़ी कारिवाई की है और करीब पांच लाग चालिस हजार की अवैद शराब बरामत की है साथी दो आरुपियों को भी गिरफतार कर लिया गया है फिलाल पुलिस पूरी मामने की कारिवाई में चुट गई है और यह मुना नदीमे नहागने के दौरान दो यूखों की ढूबने से दर्दनाक मौत हो गई सुचना पर पहुची पुलिस ने नदीमे गोतागोरों की मदद से दोनों शावों को बाहर निकाला जिसके बाद शावों को देखकर परिजनों को स्ट्रॉप दिए और यह के मंडी समिती नेशनल हाइवे पर एक बड़ा हाथसा हो गया जुसमें दो लोगों की दर्दनाक मौत हो गई मौके पर ही डी सीम चौलक को गिरफतार कर लिया गया और दोनों शावों को पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया गया तरही दिए पहले डी सीम जो कानपोर से डावर पर जा रही थे खिनारे नेटरेत दो रणों को चलती जो है निकल लिए इसमें बाद में पकड़ा गया इसको जड़ा इसमें एक लड़की की तत्काल मौके पर ही उम्यत होए और दूसरा कंभी रूप से घाल हुआ तो कंभ लापूर की कक्राला पुलिस चौकी पर दो मई को पुलिस दौरे की युवक को चौकी पर लाया गया था जहां उसके साथ बेरहमी से मार पीट की गई करेंट लगाया गया जिसके बाद 5000 रुपे लेकर उसे छोड़ा गया इस मामले में परिवार काफी दिन तक डरा सहमा रहा लेकिन जब युवक की हालत भी गडी तो परिवार जनों ने आप भी थी बताई और मामले की शिकायत एसेसपी से की एसेसपी ने जोहाच सी उदादा गंश को दी जिसके बाद पुलिस कर्मी दोशी पाएगे चार अरक्षियों के नाम थे जिनके द्वारा इसके बेटिक साथ मार्पीट की पुक्त की संब्द में परिश्पिल अधिक्षार मौदे द्वारा छीतरा दिगाई दातगंज को जांसवपी जांस में प्रतम दिश्टिया आरोपी की पुष्टी पाते वे एक अभियोग थ जादे के अब्दुलकरीम के द्वारा कोतवाले भिंगा में प्रातना पत्र दिया गया कि भिंगा के बटियावाज वाली रोड पर रहली भट्टे के पास दो मोटर साइकल पर सवार चार लोगों ने 3,45,000 रुपए और मुबाइल शीन कर भाग गया है वही घटना का सग्यान लेते हैं श्रावस्ती पुलिस ने कोतवाली भिंगा पर गद्मा दर्जुकर घटना सलका ने रिक्षड किया और संयुक्त टीम ने 6 गंटे के अंदर जूटी लूट की घटना का खुलासा किया वाराइज से 3,45,000 रुपए लेकर आ रहे थे जिसको गया पुर्वा के आगे चार लोगों ने इनसे चीन लिया है इस पर तत्काल अवयोग पंजी क्रिप किया गया इस पर पुलिस और प्राइम ब्रांच ने मिलके तत्काल कारवाई करते हुए और करिब से गंटे में सार खबर आ रहे हैं जो आप ब्लॉग के परिसर में जो ब्लॉग प्रमुक मिथलेश यादव घंड विकास अधिकारी मुनीश कुमार के अधिक्षिता में एलम के सोज़ाने से दिव्यांग जनों और व्रद जनों के लिए अंग वितरड शिवर कायो जिन किया जिसमें ब्लॉ इसमें ऐसा है कि यह जो टेंट है भारत सरकार को तरफ से अधिक अधिकरत कंपणी है उसके तोरा इनको नामिक करते हैं लगवाया गया है इसमें सिर्फ दिव्यांगी नहीं है दिव्यांग में जो व्यक्ति हैं उनको तो उपकरन मिलेंगे ही उनके लिए रिजिस्टुश आमियां चलने में इतने बैठने में कमर में दर्द और गुटने में दर्द इसमें पर एक समस्या आती है अब तकी खास खबरों में इतना ही देश-दुनिया के और ताजुतरीन खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार